मैक्सिमम लोगों के घर पे बोरवेल वाटर आता है, कहीं टैंकर वाटर का यूज़ किया जाता है और कहीं म्यूनसिपल वाटर सप्लाई का यूज़ होता है। और सभी के अलग अलग वाटर टीडीएस लेवल भी होते हैं, इसलिए मार्केट में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के water purifier भी आते हैं। और हमें यही पता नहीं होता कि कितने टीडीएस लेवल पे कौन सा वाला water purifier लगवाना चाहिए और किस ब्रांड का परचेज करना चाहिए। सो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखते हो तो आई गारंटीड कि आपका सारा कन्फ्यूजन क्लियर होने वाला है। और साथ ही five best of best water purifier के बारे में भी बताने जा रहा हूँ, जो लॉन्ग लास्टिंग, अच्छी बिल्ड क्वालिटी और प्योर वाटर प्यूरिफाइंग प्रोवाइड कराता है। और हमेशा की तरह इन सभी water purifier का सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ है, जिसे आप बाद में चेकआउट कर सकते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि water purifier में कौन कौन सी टेक्नोलॉजी आती है और ये कैसे वर्क करता है, जिसमें सबसे पहला टेक्नोलॉजी आता है RO. वाटर प्यूरिफाइंग के लिए ro सबसे बेटर टेक्नोलॉजी है, क्योंकि ro का फिल्ट्रेशन होल 0.0001 माइक्रोन छोटा होता है, जिससे पानी बिल्कुल प्योर होकर निकलता है। दूसरा टेक्नोलॉजी आता है एनएफ। एनएफ फिल्ट्रेशन का होल 0.001 माइक्रोन छोटा होता है, जिससे 60% पानी तो प्योर हो जाता है, बट 40% में इम्प्योरिटी रह जाती है। तीसरा टेक्नोलॉजी आता है यूएफ। यूएफ में इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ नहीं होता, इसमें होलो फाइबर मेम्ब्रेन से प्योरिफिकेशन किया जाता है, जिसका होल 0.01 माइक्रोन छोटा होता है, जिससे इम्प्योरिटी रिमूव तो हो जाती है, बट इसका यूज़ आप हार्ड वाटर के लिए नहीं कर सकते। चौथा टेक्नोलॉजी आता है यूवी। यूवी टेक्नोलॉजी एक तरह का चेम्बर होता है जिसमें पावरफुल लैंप लगा होता है, जिसका बेनिफिट ये है कि जब भी पानी इस चैम्बर से क्रॉस करता है तो यूवी रेस से पानी के जर्म्स, वायरस, बैक्टीरिया को मार देता है और पानी पीने के लिए बिल्कुल सेफ हो जाता है। ये तो बात हो गई water purifier टेक्नोलॉजी के बारे में। अब हमें ये कैसे पता चलेगा कि हम जो पानी डेली यूज़ करते हैं उसके हिसाब से किस टेक्नोलॉजी वाला water purifier को लेना चाहिए। तो सबसे पहले आप इस टीडीएस मीटर को पानी में डुबाकर टीडीएस लेवल निकालना होगा। अगर टीडीएस लेवल 100 से 300 पीपीएम के रेंज में आता है तब आपको यूएफ प्लस यूवी टेक्नोलॉजी वाला water purifier लेना होगा, जो कि म्युनिसिपल सप्लाई वाटर में इतना टीडीएस देखने को मिलता है। बट अगर टीडीएस लेवल 300 से 2000 पीपीएम के आसपास है तब आपको RO प्लस यूवी टेक्नोलॉजी वाला water purifier लेना चाहिए, जो बोरवेल वाटर और टैंकर वाटर में इतना टीडीएस देखने को मिलता है, क्योंकि ये हार्ड वाटर होता है। आपने एक चीज़ नोटिस की हो कि जब भी आप कोई water purifier परचेस करने जाते हैं तो उसमें लिखा होता है कि इस water purifier में आपको R O plus, U V plus, U F plus, N F सभी तरह के फ़िल्टर इसमें मिल जाते हैं। तो ये सिर्फ एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी होती है जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अट्रैक्ट करके अपने प्रोडक्ट को सेल करते हैं। इसे एग्जाम्पल के थ्रू समझे तो अगर सबसे ऊपर एक पतली छन्नी लगा दो और उसके नीचे एक मोटी छन्नी लगा दो, तो जब पतली छन्नी से पानी प्योर होकर निकल ही गया तो नीचे मोटी छन्नी लगाने का कोई सेंस ही नहीं बनता है। सो आपको ऐसे कंपनी के मार्केटिंग स्ट्रेटजी को भी आपको ध्यान में रखना है। लास्टली और मोस्ट इंपॉर्टेंट, कोई भी water purifier one time investment नहीं होता।
आपको हर आठ से बारह मंथ में फ़िल्टर की सर्विस या इसे चेंज करवानी पड़ती है। इसलिए आपको एक वैल्यूएबल ब्रांड का ही Water Purifier परचेस करना चाहिए, क्योंकि एक चीप ब्रांड का Water Purifier का फ़िल्टर बहुत ही ज़्यादा लो क्वालिटी का होता है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा और बार बार सर्विस करवानी पड़ती है, जो आगे चल के ये सस्ता Water Purifier आपको महंगा पड़ जाता है। सो सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए मैं five best of best water purifier का रिव्यू करने जा रहा हूँ। बट उससे पहले आपको वीडियो यहाँ तक थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे मोटिवेट कर सकते हैं। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर फाइव पर आता है A O Smith X two U V plus U F water purifier. A O Smith एक अमेरिकन कंपनी है जिसकी प्रोडक्ट की क्वालिटी और परफॉर्मेंस टॉप क्लास होती है। इस Water Purifier की बिल्ड क्वालिटी प्लास्टिक मटेरियल की बनी है और इसका डिज़ाइन भी काफ़ी अट्रैक्टिव है। ये यूवी प्लस यूएफ टेक्नोलॉजी के साथ आता है, जिसमें आपको फाइव स्टेज purification मिल जाता है, जिससे 300 टीडीएस तक के पानी को प्योरीफाई कर सकते हैं। मतलब ये सिर्फ म्युनिसिपल सॉफ्ट वाटर के लिए ही सूटेबल है, बोरवेल वाटर और टैंकर हार्ड वाटर के लिए नहीं। बट इनके लिए भी कुछ Water Purifier मैं आगे बताने वाला हूँ। ये प्यूरीफायर पाँच लीटर स्टोरेज कैपेसिटी के साथ आता है, जो स्मॉल टू मीडियम फैमिली के लिए एनफ है। इसके डिजिटल डिस्प्ले की बात करूँ तो इसमें सभी तरह के इंडिकेटर्स मिल जाते हैं, जैसे power, tank full, UV lamp change alert, filter change alert वगैरह मिल जाता है, जिससे आप टाइम पे सर्विस करा सकें। यूवी प्लस यूएफ वाले मॉडल की सबसे अच्छी बात यह है कि ये बहुत कम पानी वेस्ट करता है और टैप से जो पीने के लिए पानी निकालते हैं उसमें मिनरल्स भी आपको मिलता रहता है। ए ओ स्मिथ इस Water Purifier पे एक साल की वारंटी देती है और इसके प्राइस की बात करूँ तो ये आपको सात से नौ हज़ार के आसपास मिल जाता है। और इसके कुछ प्रोज एंड कॉन्स भी मैंने नोट डाउन किए हैं, जिसे आप इस वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। और इस Water Purifier का सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहाँ से आप इसका ऑफर प्राइस भी जान सकते हैं और इसे परचेज भी कर सकते हैं। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर फोर पर आता है Kent Supreme Alkaline R O water purifier. Kent 1999 से हेल्थ केयर से रिलेटेड प्रोडक्ट बनाते आया है और इनके फिल्टर्स भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी के होते हैं, जिसे आप ट्रांसपेरेंटली भी देख सकते हैं। ये Water Purifier RO technology के साथ आता है, जिसमें यूएफ फिल्टर और यूवी चेम्बर भी दिया है, जिससे आप मैक्सिमम 2000 टीडीएस तक के पानी को प्योरीफाई कर सकते हैं। इसमें आपको 8 लीटर की वाटर टैंक कैपेसिटी मिलेगी, जो मीडियम फैमिली मेम्बर के लिए काफ़ी है। हम जब भी कोई RO Water Purifier लेते हैं तो उसमें सिर्फ एक लीटर साफ पानी पीने के लिए तीन लीटर गंदा पानी वेस्ट होता है। तो केंट ने इसी बात को ध्यान में रखकर वाटर पंप का यूज़ किया है, जिससे वेस्टेज पानी को वापस से टैंक में ले जाता है, जिससे पानी बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होता है। इस प्यूरीफायर में अल्कलाइन फीचर भी दिया है, जो पानी को अल्कलाइन कर देता है, मतलब पानी में जो एसिडिटी होता है उसे कुछ हद तक कम कर देता है। इसमें टीडीएस कंट्रोल भी मिल जाता है, ताकि पानी के टीडीएस को आप अपने हिसाब से मेंटेन कर सकते हैं, जिससे मिनरल्स भी आपको मिलता रहे। केंट इस Water Purifier पे एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट की वारंटी देती है और तीन साल तक की फ्री सर्विस मिल जाती है, विच इज़ गुड. ये प्यूरीफायर आपको चौदह हज़ार से सोलह हज़ार के आसपास मिल जाता है और इसके कुछ प्रोज एंड कॉन्स भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके। और इसका भी सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर तीन पर आता है V-Guard का Zenora RO water purifier. जैसा कि हम सभी जानते हैं कि V-Guard एक Indian electrical and home appliances manufacturer है, जो काफ़ी रीजनेबल प्राइस में हमें वो फीचर्स और टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कराता है जो बड़े ब्रांड्स के प्यूरीफायर में होते हैं। इसकी डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, जो दो कलर वेरिएंट में अवेलेबल है। Purifier seven litre water tank capacity के साथ आता है, जिसमें एट स्टेज purification होकर पानी प्योर होता है, जो मैक्सिमम 2000 तक के टीडीएस को पानी को प्योरीफाई कर सकता है। इंडिकेटर्स की बात करूँ तो इसमें पावर, टैंक फुल और लो वाटर प्रेशर का इंडिकेटर मिल जाता है। प्योरिटी की बात करूँ तो पानी तो बिल्कुल प्योर निकलता है, बट इसका वेस्ट ऑफ वाटर बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे काफ़ी लोग ये करते हैं कि वेस्टेज पानी जो निकलता है उसके पाइप को किचन बेसिन के पास शिफ्ट कर देते हैं और उस वेस्टेज पानी से बर्तन वगैरह धोने में use करते हैं। V-Guard इस Water Purifier पे एक साल की वारंटी देती है और साथ ही दो प्री फिल्टर फ्री रिप्लेसमेंट और दो फ्री सर्विस भी फ्री मिल जाती है, विच इज़ गुड. जैसा कि मैंने पहले भी बताया था, V-Guard अपने प्रोडक्ट को काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में सेल करते हैं, तो इसका भी प्राइस लगभग पाँच से सात हज़ार के आसपास पड़ जाता है। इसका भी प्रोज एंड कॉन्स आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके, और इस मॉडल का भी सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर टू पर आता है Aquaguard Delight RO water purifier. इस Water Purifier को नंबर टू पे रखने का बहुत सारा रीजन है, जिसमें सबसे पहला है इसका वेस्ट ऑफ वाटर। ये Water Purifier बहुत कम पानी वेस्ट करता है, अप्रोक्स फिफ्टी परसेंट तक पानी सेव करता है वेस्ट होने से। दूसरा, इसमें आपको टेस्ट एडजस्टर फीचर मिल जाता है, मतलब आपके घर का पानी जितना भी खारा हो उसको आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं, विच इज़ ग्रेट. और तीसरा इसका प्राइस जो कि काफ़ी अफोर्डेबल है, जो छः से सात हज़ार के आसपास मिल जाता है। इसका डिज़ाइन भी काफ़ी स्टाइलिश और अट्रैक्टिव है और इसके प्लास्टिक मटेरियल भी काफ़ी ड्यूरेबल है। इस प्यूरीफायर में सेवन स्टेज purification मिलेगा जो मैक्सिमम दो हज़ार टी तक के पानी को प्योरीफाई करेगा। ये छः लीटर वाटर टैंक कैपेसिटी के साथ आता है और इसमें यूवी ई बॉइलिंग टेक्नोलॉजी दिया गया है जो 20 मिनट बॉयल वाटर जैसा purification करता है, जिससे पानी पीने के लिए बिल्कुल सेफ हो जाता है, क्योंकि यूवी रेज से पानी में जितने भी जर्म्स बैक्टीरिया होते हैं वो सभी खत्म हो जाते हैं। इसमें टैंक फुल, सर्विस ड्यू और कार्ट्रिज रिप्लेसमेंट जैसे इंडिकेटर्स दिए गए हैं और ये प्यूरीफायर एक साल की वारंटी के साथ आती है। इसके भी कुछ प्रोज एंड कॉन्स आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके, और इसका भी सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है। ओके सो फाइनली मेरे लिस्ट में नंबर वन पर आता है Pureit का copper plus mineral RO water purifier. Pureit India की टॉप Water Purifier लिस्ट में आता है और इस प्यूरीफायर में आपको copper plus mineral RO combination देखने को मिलता है, जो काफ़ी हेल्दी और सेफ वाटर प्रोवाइड कराता है। ब्लैक एंड कॉपर कलर में इसका डिज़ाइन काफ़ी शानदार लगता है और इसकी बिल्ड क्वालिटी 100% फूड ग्रेड प्लास्टिक का बना है, जो काफ़ी स्टडी भी है। ये purifier 8 litre water tank capacity के साथ आता है और इसमें हाई स्पीड purification भी देखने को मिलता है, मतलब एक घंटे में 24 लीटर तक प्योरीफाइड वाटर मिल जाता है। इसमें जो purification सिस्टम लगा है उसकी मेम्ब्रेन्स की क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है जैसा कि ये कॉपर चार्ज टेक्नोलॉजी के साथ आता है, जिससे आपको कॉपर चार्ज वाटर प्रोवाइड कराता है। मतलब इसमें आपको दो बटन्स दिए गए हैं, जिसमें से एक कॉपर चार्ज RO वाटर मिलेगा और दूसरे से रेगुलर RO वाटर मिलेगा, जिसमें से copper charge RO water choose करना ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि इसमें आपको एंटी माइक्रोबियन और एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ मिल जाते हैं which is good for our health. इसका यूज़ भी आप मैक्सिमम 2000 टीडीएस तक के पानी को फिल्टर करने के लिए कर सकते हैं। और इसमें कॉपर ऑटो क्लीन फीचर भी मिल जाता है, जिससे कॉपर को ये क्लीन करता रहता है, जिससे ये हमेशा क्रोजन फ्री और फ्रेश वाटर प्रोवाइड कराता है। किसी भी ऑर्डिनरी प्योरीफायर में प्योरीफिकेशन के प्रोसेस में तीन गुना ज़्यादा पानी वेस्ट होता है, बट इसमें एक लीटर साफ पानी के लिए सिर्फ 650 एम एल ही वेस्ट पानी निकलता है, विच इज़ गुड. इस प्योरीफायर के साथ एक एक्सटर्नल सेडिमेंट फिल्टर फ्री मिल जाता है, जो डर्ट, सैंड, हैवी मेटल वगैरह को प्योरीफाई करके बाहर ही रिमूव कर देता है, जिससे प्योरीफायर की ड्यूरेबिलिटी और भी बढ़ जाती है। प्योरिट इस Water Purifier पे एक साल की वारंटी देती है और जैसा कि इसमें काफ़ी यूजफुल फीचर मिल जाता है और टॉप क्वालिटी फिल्टर वगैरह भी मिल जाता है, तो थोड़ा इसका प्राइस ज़्यादा है, जो उन्नीस से इक्कीस हज़ार के आसपास पड़ जाता है। और इसका भी प्रोज एंड कॉन्स आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके। और हाँ गाइस, सभी Water Purifier का सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो सभी का एक बार प्राइस जरूर चेकआउट करें, क्योंकि वेबसाइट पे हमेशा किचन अप्लायंसेस से रिलेटेड प्रोडक्ट पर अच्छी अच्छी सेल चलती ही रहती है। So I hope water purifier से रिलेटेड जो भी आपका डाउट था वो क्लियर हो गया होगा, बट फिर भी कोई सवाल या कंफ्यूजन हो तो प्लीज़ आप कमेंट कर दो, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। और इस चैनल पे हमेशा इसी तरह का डिटेल वीडियोज़ लाता रहता हूं, तो ऐसे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब रखें, क्योंकि फ्यूचर में हमेशा काम ही आएगी। Thanks for watching guys, have a nice day.